जय Hind, good evening, welcome to study powerpoint, this is Ankit Maurya. आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं engineering drawing फर्स्ट का Model Paper. जी हाँ, अगर आप यूपी से हैं और पॉलिटेक्निक कर रहे हैं और अभी आपका है फर्स्ट सेमेस्टर, तो आप इस वीडियो को कंप्लीटली देखिएगा, क्योंकि 2019 से जो engineering drawing का पेपर आता था उसका पेपर का पैटर्न बदल गया है, जिस वजह से पिछली बार क्या हुआ, जब उन्नीस, 2019 का पेपर हो रहा था काफ़ी बच्चों की बैक आ गई थी। तो मैं चाहता हूं आपकी बैक ना आए, इसलिए वीडियो एंड तक देखिए, क्योंकि इसमें कुछ आपको बताऊंगा क्या पेपर में बदलाव हुए हैं जिस कारण से बैक आपको देखने को मिली है। बाकी अगर आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो एक कॉपी और एक पेन लीजिए, इस क्वेश्चन जो भी दिखाऊंगा उसको आप नोट कर लीजिए और उसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का Model Paper आ जाए, हालांकि ये Model Paper है, पिछले साल का board paper है, लेकिन आपके पास जो पेपर आएगा वो आपके भाई उसका एग्जाम देना होगा। चलिए देखिए, तो आप जरा कुछ इस तरीके से मिल जाएगा देखने को। यहाँ पे आपको भरने होंगे रोल नंबर। अब रोल नंबर कहाँ से मिलेगा, देखिए रोल नंबर कहाँ, जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा उस पर लिखा रहता है रोल नंबर, तो वह आपको रोल नंबर यहाँ पे फिल करना है, न कि आपको इनरोलमेंट नंबर भरना है। अगर इनरोलमेंट नंबर भर देंगे तो जो भाई क्लास में मतलब आपकी देखरेख करता हुआ गाड़ी जो भी टीचर रहेगा उससे आपको डांट सुननी पड़ सकती है, इसलिए आप इसका ध्यान देंगे। दूसरा इसमें लिखा गया है कोड नंबर, जो कि पेपर कोड है। यह कोड पेपर उत्तर पुस्तिका यानी आंसर शीट में भरना पड़ता है, लेकिन आप तभी भरेंगे, अगर ना समझ में आए तो जो टीचर गाइड कर रहे हैं उनसे पूछ लीजिए। बाकी जो कॉपी होती है बोर्ड की उसको कैसे भरा जाता है, इस पे भी हमने एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी हमने दे दिया है। चलिए देखिए यहाँ पे लिख दिया गया ऑड सेमेस्टर एग्जामिनेशन दिसंबर 2019 के बारे में। अब यह पेपर जो होता है आप देख सकते हैं काफ़ी सारी ब्रांचें हैं, जैसे सिविल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, मैकेनिकल हो गया, इस तरीके से मतलब बहुत ज़्यादा ब्रांचों में नहीं, जैसे कुछ चीज़ें ब्रांचें हैं जिनमें कि यह पेपर आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए अब इसके रूल को पहले समझ लेते हैं। हर पेपर की तरह इसका रूल थोड़ा सा चेंज है। आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम दिया गया है। आगे अगर आप देखेंगे यहाँ पे टाइमिंग थोड़ी ज़्यादा मिलती है, जबकि अदर पेपर का जो टाइमिंग मिलती है वह आपको कितना मिलती है, ढाई घंटे मिलती है, लेकिन यहाँ पे तीन घंटे का समय दिया जा रहा है, यानी सभी पेपर अन्य पेपरों की अपेक्षा आधे घंटे यानी तीस मिनट ज़्यादा मिलता है। अगर इसका हम मैक्सिमम मार्क्स की बात करें तो वह सिक्सटी नंबर का होता है, जबकि और सभी का फिफ्टी नंबर का होता है। अगर इसमें हम मिनिमम मार्क्स की बात करें तो बीस नंबर का होता है। अगर बीस से कम आ गया तो आपका क्या हो जाएगा भाई, आपका आपका बैक आ जाएगा। क्या आ जाएगा, बैक आ जाएगा, यानी आप एक प्रकार से कहिए फेल कर सकते हैं। हालांकि फेल मतलब कि आप हट नहीं जाएंगे लाइन से, लेकिन बैक आ जाएगा, उसका पेपर आपको बाद में देना ही पड़ेगा। तो इस बात का आपको ध्यान होना चाहिए। और देखिए इसमें बीस मार्क्स भी लाने में काफ़ी लोग को दिक्कतें हो जाती हैं। सबसे पहला नोट, नोट में देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई गई, इसको देख लीजिए। सबसे पहला एनी आपको कहा जा रहा है पांच क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। दूसरे में यह कहा जा रहा है पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में है, कोई दिक्कत है तो भाई आप हिंदी इंग्लिश से अपना मैच कर लीजिए। तीसरा यहाँ पे बताया जा रहा है जो आपका पेज, मोबाइल फ़ोन एंड इस तरीके की डिवाइसेज जो हैं यूज़ नहीं है, अलाउ नहीं है। हालांकि आप कैल्सी एक होता है यानी कैलकुलेटर, साइंटिफिक कैलकुलेटर बोलते हैं, उसको ले जा सकते हैं, लेकिन इसमें उसका ड्राइंग में कुछ ज़्यादा काम नहीं है, ठीक है। हो सकता है वहाँ पे अलाउ ना करें क्योंकि वह कुछ जो स्पेशल टाइप के पेपर्स होते हैं उनमें उसका यूज़ करें, जैसे बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इस टाइप के। चलिए इंग्लिश वाला तो अपना इंग्लिश वाले देख लेंगे, हिंदी वाले ज़्यादा स्टूडेंट है इसलिए हम हिंदी वाले पे चर्चा करेंगे। चलिए सबसे पहला देखिए, तो सबसे पहला इसमें यह ऐसा नहीं है कि इसमें दस क्वेश्चन देगा उसमें से मतलब बारह देगा उसमें दस करना होगा, इसमें ऐसा नहीं है, इसमें दूसरे तरीके से। जैसे अगर हम पहले की क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। पहले क्वेश्चन में देखिए दो क्वेश्चन दिया गया है, दो क्वेश्चन में क्या दिया गया है ध्यान दीजिएगा। कहा यह जा रहा है ड्राइंग कार्य हेतु आवश्यक उपकरणों को सूची बनाइए, जो कि दोस्त सबसे आसान क्वेश्चन यही है। आप सूची में क्या बनाएंगे, आप कहेंगे भाई पेंसिल लगती है, आपका शार्पनर लगता है, इरेजर लगता है, और क्या प्रोटेक्टर लगता है, और क्या लगती हैं, और जो भी चीज़ें लगती हैं, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, इन सबको ड्राइंग बोर्ड वगैरह लगते हैं, इन सब की आपको एक लिस्ट बना लेनी है। और लिस्ट बना दोगे, ये चार नंबर का क्वेश्चन है तो आपको यहाँ से ना तीन नंबर मिलने के चांस हो जाते हैं, ठीक है। अगर आप लिख दिए दस, दस या बारह उपकरण के नाम लिख दिए तो आपको तीन नंबर मिलने के चांस हो जाते हैं। अर्थात पहले तो टारगेट बीस होगा तो बीस में से तीन मिल चुके हैं, यानी आप सत्रह पर मिशन आपका रहा। चलिए अब देखिए आगे, अगला क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, इसका जो दूसरा नंबर है, कहा जा रहा है दस एम एम की हाइट में, ठीक है, दस एम एम की हाइट में एकल प्रयास यानी सिंगल स्ट्रोक आपको कैपिटल लेटर को लिखना है। क्या लिखना है, यही जो चीज यहाँ पे दिखा है ना, ब्यूरो ऑफ, ठीक है, ठीक है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, इस तरीके से आपको यही लिख देना, मतलब जो भी लिखा है इसी चीज को आपको लिख देना है। तो आप ध्यान देंगे यहाँ पे जो चीजें होती हैं, कभी-कभी देखिए हमने जब पढ़ा तो वहां पे ये बताया है फाइव रेशियो फोर या, ठीक है, या इसको सेवन रेशियो फोर में लिखा जाता है। अब देखिए, अब यहाँ पे इन्होंने कह दिया कि दस एम एम की हाइट में ऊंचा बनाइए, तो आप क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, दोनों पक्षों में दो से गुणा कर देंगे तो दस रेशियो आठ हो जाएगा। यह हो जाएगा नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। अब देखिए इसका मतलब यह हुआ दस रेशियो आठ का मतलब क्या हुआ, अब देखिए समझ लीजिए, अभी जो अभी भी नहीं पढ़ा तो समझ लेगा यहीं पे। देखिए दस रेशियो आठ का मतलब यह हुआ, एक लाइन पहले तो रेफरेंस या जो लाइन खींचते हैं बहुत हल्की खींच खींची जाती है, फिर इसके बाद यहां से क्या करेंगे दस एम एम, अगर दस है तो दस, चौ यानी फोर्टीन, अगर सात रेशियो फोर लेंगे सेवन फोर वाला तो उसमें फोर्टीन आ जाएगा, हालांकि दस वाला हमने लिया है तो यहां से ये ले लेंगे। अब देखिए इसमें क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे इस तरीके से कर लेते हैं। अब देखिए इसके जो बीच की दूरी है वो कितनी रहेगी, वो 10 एम एम ही रहेगी। कितनी रहेगी, 10 एम एम रहेगी। अब देखिए अब इसमें मान लीजिए लिखना है ना, तो हम बी लिखना है, तो हम मान लीजिए कि लिख रहे हैं बी, ये देखिए, तो अब इस तरीके से कर लेंगे। अब ये बी हो गया, तो अब यह जो बी की जो दूरी है, इतनी दूरी है ना, यह 8 एम एम लिखी गई। अब इसमें हम 2 एम एम का गैप दे देंगे। फिर इसके बाद देखिए क्या लिखा गया, मान लीजिए कि ए लिखना है, तो अब हम यहाँ से ए, ठीक है, अब यहाँ से हम लोग क्या बनाएंगे, मान लीजिए ए बनाना है तो इस तरीके से बना लेंगे। और फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, ए जहाँ खत्म हुआ है 2 एम एम की एक गैप देंगे, फिर ठीक है 2 एम एम की गैप देने के बाद फिर अपना एन लिखना है तो एन लिख देंगे। जो भी रहेगा इस तरीके से लिखते हैं। मतलब 8 एम एम में ये, ये जो बीच की दूरी है यह 8 एम एम है, ठीक है, यह कितनी है आपकी, यह जो जैसे एक वर्ड की जो बीच की दूरी है यह 8 एम एम के बीच है, और इसके बीच में जो गैप है, जो यह गैप थोड़ा दिखा जा रहा है, यह 2 एम एम का रखा गया है। अब देखिए यह क्या होते हैं, जो आपके मतलब क्वेश्चंस होते हैं जिस प्रकार से ये जो आपकी डायमेंशन दी रहती है 10 एम एम वाला, इसके अनुसार यह चेंज होता रहता है। जरूरी नहीं कि हमेशा 10 ही रहेगा, लेकिन ज़्यादातर यही पूछा जाता है। और एक चीज़ ध्यान दीजिए, यह क्वेश्चन हमेशा आता है, यानी आपको सिंगल स्ट्रोक आपको आना चाहिए कैसे लिखते हैं। बाकी इसकी जिस काफ़ी सारी वीडियो हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उनको जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि एक वीडियो देख लेंगे ना तो ये वाला आपका 8 नंबर ही कंप्लीट। यानी अगर आपने यह दोनों कर दिया, 8 और 4 कितने, 12 नंबर कंप्लीट हो जाते हैं। तो 12 नंबर अगर हम कम कर लेते हैं यहाँ से, 12 तो पूरे नहीं मिलेंगे, तो हम कह सकते हैं यहाँ से हमें 9 नंबर मिल सकते हैं, 9 या 8 नंबर मिलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं मिल सकते, ठीक है। तो हम 8 ही वाला लेके चलते हैं, कम नंबर वाला ही लेके चलते हैं, ज़्यादा हमें लेके जाने की जरूरत नहीं है, ठीक, क्योंकि अभी और भी चीज़ें आएंगी। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कह रहा है कि 40 एम एम भुजा वाले, ठीक है, नियमित पंचभुज का सामान्य विधि से निर्माण आपको करना है। यानी आपको पेंटागोनल आपको क्या करना है, बना देने हैं, पंचभुज आपको बना देने हैं, इसका ध्यान रखिएगा। अब देखिए यही से पैटर्न चेंज हुआ है। देखिए पैटर्न में क्या हुआ था, एक होता आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, जिसमें कि आपको बनाता था फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल। यह क्वेश्चन, अ, हर साल आता था इसी के नाम से, और इसमें लिखा भी रहता था कि क्वेश्चन नंबर 1, यानी जिस नंबर पे यह रहेगा, कहेगा कि इसको करना कंपलसरी है, इसमें आप मतलब नहीं इसको छोड़ सकते, अगर छोड़ देंगे तो नंबर बहुत कट जाएंगे, तो इसको करना कंपलसरी है। लेकिन इस बार 2019 वाले में क्या किया कि इसको हटा ही दिया यार, पूछा ही नहीं इसके बदले में। तो एक, एक बात हो गई। दूसरी बात इन्होंने क्या किया 2019 में चेंजिंग की गई है, ये की गई कि पहले ना सिर्फ बनाने के लिए आता था, लिखने वाला कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। लेकिन अब अगर आप देखेंगे ध्यान से तो इसमें लिखने वाला भी बात की जा रही है। आप देख सकते हैं अगर अगला क्वेश्चन यहाँ पे, ठीक है, रैखिक बीमाकरण के संरेखित एवं दिशाहीन तरीकों के, अ, अंतर को आपको क्या करना है, बताना है। तो आप देख सकते हैं लिखने वाला भी आता है, इसलिए आपको सिर्फ बनाने पे प्रैक्टिस नहीं करनी है, थोड़ा बहुत बुक वगैरह पढ़िए और उसमें से लिखने का भी मटेरियल याद कर लीजिए। हो सकता है 2020 में, यानी 2020-21 जो सेशन चल रहा है इसमें का पेपर आ जाए आए तो आपको चेंजिंग देखने को मिले।
अब देखिए अगर आप यहाँ से कर देते हैं, ऊपर वाले सबने आठ नंबर लिया था, यह दोनों मिला करके बारह नंबर होते हैं, हम इससे भी आठ नंबर मान के चलते हैं अगर आपने सही किया तब। तो देखिए आठ आठ सोलह नंबर बड़े ही आसानी से हो चुके हैं। अगर इसको भी पंद्रह मानेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। हालांकि ये, यह जो पंद्रह और कम कर रहा हूँ ना, ये इसलिए कर रहा हूँ जो सिर्फ पास होना चाहते हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन है। क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कह रहे हैं, क्वेश्चन नंबर ध्यान देखिएगा, क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें भी दो क्वेश्चन है। सबसे पहला देखिए आपको यहाँ पे लिखने वाला मिल जाता है कि प्रतिनिधि, ठीक है, प्रतिनिधि अंश यानी आर एफ रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर आपका है तथा विकर्ण स्केल के सिद्धांतों को आपको लिखना है या कहिए कि लिख के आपको उनको समझाना है। नेक्स्ट अगर बात करेंगे तो यह भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी प्लेलिस्ट की वीडियो डिस्क्रिप्शन में उनको में से एक वीडियो स्केल की देख लीजिए, आपको स्केल आ जाएगा। तो स्केल में सिर्फ दो ही स्केल आपके होते हैं, ये मतलब होते तो कई हुए लेकिन पढ़ना आपको सिर्फ दो है, एक तो सिंपल, दूसरा डायगो, डायगोनल यानी सरल मापनी और विकर्ण मापनी। लेकिन यहाँ पे भी आप ध्यान देंगे, ठीक है, सरल और विकर्ण में तो क्या होता है ना, थोड़ा सा इसमें एडजस्टिंग वगैरह चलती रहती है, तो इसका आप ध्यान रखेंगे और यहाँ से क्वेश्चंस आते रहते हैं। बाकी यह दो आपकी जो मापनियां हैं इनको पढ़ लीजिए, इसमें दो तीन टाइप चलते हैं, जैसे कि कोई क्षेत्रफल पढ़ने के लिए बन गई, कोई दूरी पढ़ रही है, कोई आयतन पढ़ा है, तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो अर्थात दो तीन टाइप्स के इसमें क्वेश्चंस बनते हैं, उनको आप देख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर लेते हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर लेते हैं। देखिए अब यहाँ पे जो कोणीय प्रक्षेप हमने बात किया, ठीक है, कोणीय प्रक्षेप हमने बात की, देखिए यह फर्स्ट एंगल या थर्ड एंगल है, तो इसमें वह बनाने वाला न दे करके इन्होंने कहा कि कोणीय प्रक्षेप होता क्या है इसको बताइए, और साथ में प्रथम कोणीय और द्वितीय कोणीय प्रक्षेप में, ठीक है, उसमें क्या अंतर होता है इसके बारे में यहाँ पे पूछ लिया गया है, ठीक। और जबकि यही दूसरा इसके क्वेश्चंस की बात करें तो दूसरे में दूसरा क्वेश्चन पूछा गया, मतलब दूसरे टाइप से क्या कहा गया, कहा गया कि देखिए यही वाला है, बिंदु पी अस्सी एम एम एच पी के ऊपर एवं वीपी के सामने स्थित है। अब देखिए यह किससे, यह पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब देखिए अब यहाँ कैसे होगा, जो एचपी की दूरी है उसको वीपी में दिखाइए और वीपी की दूरी एचपी में इस प्रकार से आपका बन जाता है। जैसे देखिए कह रहा है, क्या कह रहा है भाई, अस्सी, अस्सी आपका देखिए क्या हो जाएगा आपका, ये देखिए पहले तो एक ग्राफ बना लेते हैं, ये देखिए ऐसे है आपका, या आपका क्या हो जाएगा, या आपका हॉरिजॉन्टल प्लेट या आपका वर्टिकल हो जाएगा। अब यह कह रहे हैं कि एक सेकेंड, इसी पे सब बन गया तो कहाँ से दिखाएंगे, चलिए देख लीजिए, हालांकि कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं फिर से आपको बता देता हूँ। ये देखिए जैसे देखिए यह आपका हो गया, यह आपका एचपी हो गया, ऊपर वाला वीपी हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि बिंदु P जो है एचपी से ऊपर, एचपी से ऊपर यही होगा और यहाँ भी हो सकता है। फिर कह रहे हैं वीपी के सामने यानी यहाँ पे यह फर्स्ट एंगल में आपको बना देने हैं, ठीक है, फर्स्ट एंगल में। दूसरा कह रहा है एचपी के नीचे यानी नीचे जाएगा और वीपी के सामने, ठीक है, आपका क्या कह रहा है बिंदु Q जो है एचपी के नीचे और वीपी के सामने, ठीक है, एचपी के नीचे यानी यहाँ पे आपको बनाना है। तो इस प्रकार से आप देख के इसको बना लीजिएगा, बहुत आसान है। हमने पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन पढ़ाया भी है, आप देख लीजिए, सिर्फ उसमें 10 या 12 क्वेश्चन आप अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आप यह जो पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन है इसको बड़ी आसानी से आप बना ले जाएंगे पेपर में, और बहुत इंपॉर्टेंट है, आता रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगर आप देखेंगे नेक्स्ट ना, तो इसमें क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर 5 में। यह क्वेश्चन जो है सीधे देख सकते हैं 12 नंबर देगा आपको। कहा जा रहा है 30 एम एम भुजा वाले वर्गाकार समतल P Q R S H P के समांतर एवं 20 मीटर दूरी पर है। इस समतल की दो भुजाएं वीपी से 45 डिग्री पर मुड़ी हुई है। तो जो समतल आपका है उसका क्या करना है, प्रक्षेप, ठीक है, यानी प्रोजेक्शन, समतल का प्रोजेक्शन आपको खींचना है। तो यह कौन कर पाएगा, जो भाई इस चीज़ को अच्छे से पढ़ा होगा वही इस क्वेश्चन को कर पाएगा। और ध्यान दीजिएगा यहाँ पे 12 नंबर एक ही क्वेश्चन से मिल जा रहे हैं। अगर हम बात कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 6 की, तो जरा आप देखिए तो क्वेश्चन नंबर 6 में क्या है, दो क्वेश्चंस दिया है। सबसे पहले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन में ये बोल रहा है बेलन एवं शंकु, ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यही बोल रहा है बेलन एवं शंकु को सतह के घूर्णन के परिक्षेप में समझाइए, यानी लिखने का मैटर आ गया है। अगला है यहीं पे आइसोमेट्रिक स्केल, ठीक है, आइसोमेट्रिक आपका जो स्केल है उसकी खींचने की क्या विधियां हैं। तो भाई अब देखो एक क्वेश्चन और बता लेते हैं, फिर बताते हैं कुछ चीज़ें। ये भी क्वेश्चन छः छः नंबर के, यानी 12 नंबर यहाँ से भी आपको मिल जाएंगे देखने को। चलिए अगला अगर आप देखेंगे तो अगला अगर देखेंगे क्वेश्चन नंबर 7 जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसमें क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है 25 एम एम भुजा वाले 40 एम एम ऊंचाई का वर्गाकार प्रिज्म जिसका अक्ष वीपी के लंबवत और एचपी के समांतर एवं इससे 30 एम एम की ऊंचाई पर स्थित है, तो इस प्रिज्म के आधार यानी बेस को वीपी के समीप में है, वह क्या करता है, ध्यान दीजिएगा, वह वीपी से 10 एम एम सामने है, तो इसका आपको प्रक्षेप खींचना है। तो इन कंडीशन के अनुसार इसको सॉल्व करना है। अब चलिए आपको मैं बताता हूँ क्या क्या यहाँ पे हो सकता है। अगर आप यहाँ पे ध्यान देखेंगे, ध्यान से समझेंगे, तो जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन जो है वो क्या है, लिखने वाले टाइप के आने लगे हैं, और 50% बनाने वाले को। अब देखिए जो बंदा बनाने पर सिर्फ फोकस करेगा और उसको थ्योरी नहीं आती तो उसके नाम, उसके जो मार्क्स हैं वो आधे तो सीधे सीधे कट जाएंगे, तो उसमें कोई दो बात नहीं है। तो इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। तो कहने का टोटल ऑल ओवर यही मतलब है कि आप लोग थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे और लिखने वाला भी कंटेंट अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि बाकी वो जो बताने वाला चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब सीधे सीधे वाला वो तो सभी कर लेते हैं, ठीक है। तो इस बार 50 आपका सिलेबस थोड़ा रूटीन चेंज है, जिस वजह से आपके नंबर कम हो सकते हैं, इसी की वजह से आप थोड़ा सा इस पर ध्यान देंगे। आई होप आप समझ गए होंगे। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, नए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।